हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Quality Education के अपने इस प्लेटफॉर्म पर। ईओआरओ के पार्ट बी के प्रश्न मैं आपको करवा रहा था, जो भी 300 महत्वपूर्ण प्रश्न जो अपने इस बुक ईओआरओ की जो इस बुक में है, वहां से मैं इन प्रश्नों को ले रहा हूं। मेरे ख्याल से आप में से मैक्सिमम कैंडिडेट्स ने, मैक्सिमम कैंडिडेट्स के पास ये बुक्स पहुंच गई होगी। जहां जितनी इस बुक की सेल है, मुझे लगता है कि हाँ, आप लगभग लगभग आप सभी ने इस बुक को मंगा लिया होगा इतनी आसान भाषा में, और उतने जो बेहतरीन रिव्यू आपकी तरफ से मिले उसके लिए भी आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत सारे स्टूडेंट्स का मुझे वापस रिव्यू मिला कि सर आपने हमारा काम बहुत आसान कर दिया, बहुत आसान भाषा में मैंने इसको लिखा। तो बहुत आसान भाषा में ये बुक लिखी हुई है। अगर अभी तक आपने नहीं ली तो अभी आपको अभी कुछ टाइम के लिए एक लास्ट स्टॉक हमने और निकाला, एक नया लोट हमने और छपवाया, वो लास्ट लोट के रूप में, तो शायद अभी तक आपको मार्केट में मिल रही होगी। मार्केट में आपको ये आराम से मिल जाएगी, मात्र एक सौ बीस रुपए की बुक है। इसी में से जो प्रश्न दिए हैं मैं वो प्रश्न आपको सॉल्व भी करा रहा हूँ यहाँ पर Video Solution के तौर पर। तीन सौ प्रश्न मैं टोटल करवाऊंगा, जरूरत पड़ी आपको लगा तो इसमें ज्यादा भी और ले लेंगे, लेकिन तीन सौ प्रश्न तो मुझे करवाना ही है। क्लास थोड़ी सी लेट चल रही है इस बार, थोड़ी सी क्लास लेट आ रही है, लेकिन अब मैं कोशिश करूंगा थोड़ी सी जल्दी आए। ये मैं हर क्लास में पच्चीस प्रश्न करवा रहा हूँ, ये चौथी क्लास है, यानी कि इसमें सौ प्रश्न यहाँ से हमारे कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। फिर दो सौ प्रश्न और रहने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं। तो इसके अलावा अगर आप इस पार्ट बी को कंप्लीटली मैंने ऐप में अपना पूरा कोर्स करवा रखा है, बहुत आसान भाषा में, आप वो लेना चाहे तो बिल्कुल ले सकते हैं। लास्ट टाइम में भी इसको किया जा सकता है। बाकी मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आप बुक भी पढ़ रहे हैं तो भी आपका काम हो जाएगा। बाकी अगर विशेष रूप से अगर आप पढ़ना चाहे वीडियो कोर्स में उपलब्ध है, लेकिन इसके अलावा आपको टेस्ट सीरीज तो मस्ट है। वीडियो कोर्स आपकी इच्छा के ऊपर है कि आप उसको अगर आप खुद से पढ़ सकते हैं तो आवश्यकता नहीं है, अगर खुद से नहीं पढ़ सकते तो आपको पढ़ना चाहिए। बाकी टेस्ट सीरीज मस्ट है, ये अभी से आपको प्रैक्टिस शुरू, शुरू कर देनी चाहिए। जिन्होंने पहले से कर ली, मैं तो उनको कहूंगा अगर आपने चालीस टेस्ट प्रैक्टिस कर लिए, बीस तो जैसे फुल लेंथ टेस्ट है, बीस केवल पार्ट बी के टेस्ट भी मिल जाएंगे। अगर आपने ये चालीस टेस्ट भी प्रैक्टिस कर लिए तो और भी कोई संस्था अगर अच्छे से टेस्ट कंडक्ट करा रही है, आप उनकी भी प्रैक्टिस कीजिए। मार्केट में कोई बुक उपलब्ध है, जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस कर सकते हैं उतनी ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आप अपने आप को मजबूत बनाते जाएंगे। मेरी कई स्टूडेंट से बात होती है, वो ये जब मैं उनसे पूछता हूँ वो बताते हैं कि सर सिलेक्शन नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, पूछता हूँ तो बताते हैं टेस्ट प्रैक्टिस की, कुछ लोग तो बताते भी नहीं की, और कुछ बताते हैं कि उन्होंने बहुत लास्ट में पंद्रह दिन या दस दिन बचे उस समय प्रैक्टिस की। वो तो एक सही रणनीति नहीं है, है ना। तो आपको जितना टाइम मिले उससे पहले आपको शुरू कर देनी चाहिए, ताकि आपकी जितनी भी कमियां हैं, जितनी भी गलतियां हैं, वो सब टेस्ट में दूर हो जाए। आप जाकर अगर एग्जाम में अगर आपने टेस्ट प्रैक्टिस नहीं की तो सारी गलतियां जाकर एग्जाम में करोगे। तो जितना ज्यादा टेस्ट प्रैक्टिस करोगे, आप देखो यहाँ पर बीस टेस्ट का मतलब क्या होता है, बीस इंटू एक सौ बीस कर दीजिए, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा चौबीस सौ प्रश्न। चौबीस सौ प्रश्नों की प्रैक्टिस अगर आप करके जाते हैं, प्लस यहाँ पर लगभग लगभग जो भी अपने चालीस प्रश्न आने वाले हैं, चालीस प्रश्नों का यानी आठ सौ प्रश्न यहाँ पर है। अगर आप इतनी प्रैक्टिस करके चले जाते हैं, यानी कि लगभग बत्तीस सौ प्रश्नों की, एग्जाम से पहले अगर आप बत्तीस सौ प्रश्नों की जो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न हमने बनाए उसकी प्रैक्टिस करके चले जाते हो तो आप मान के चले फिर क्या बचेगा। इसलिए ये मैं लगभग हर एग्जाम में आपको रिकमेंड करता हूँ कि टेस्ट प्रैक्टिस मस्ट है, खूब प्रैक्टिस कीजिए। अगर लगता है आपको कि ऑनलाइन, कई कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो बात करते हैं सर हमें ऑनलाइन थोड़ा टेस्ट देने में मुश्किल आती है, तो मार्केट से कोई बुक लेकर आ जाइए, प्रैक्टिस सेट लेकर आ जाइए, उन प्रैक्टिस सेट को आप सोल्व कीजिए, है ना। वैसे ऑनलाइन में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ऑनलाइन में आपको उल्टा कई तरह की सुविधाएं मिलती है जो उसमें बुक में नहीं मिल पाएगी, वो ऑनलाइन में कई तरह की आपको बेटर फैसिलिटीज मिल सकती है। तो ये जरूर आपको प्रैक्टिस करें। और एक और सूचना आप सभी के लिए, जो आप सभी की डिमांड थी कि अर्जुन सर का एक अलग से करंट अफेयर्स का कोर्स है वो अलग से लॉन्च कर दिया जाए, वो लॉन्च कर दिया और मात्र उसकी फीस हमने एक सौ निन्यानवे रुकी है। बाकी सारी सूचना आपको अर्जुन सर ने दे दी, आप इसको भी ले सकते हैं। टेस्ट सीरीज जो करंट अफेयर्स की अलग से अपने चल रही है वो उसके साथ बिल्कुल निःशुल्क रहेगी। अब शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 76 से। सबसे पहला है कि सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का मिलान कीजिए। देखो कई प्रश्न ऐसे हो सकते हैं, हालांकि रिपीट तो नहीं हो रहे हैं, कई प्रश्न इसमें आपको ऐसा भी मिल सकता है, आपको लगता है सर इतना ईजी प्रश्न आपने दे दिया, या फिर ऐसा प्रश्न भी एग्जाम में पूछा जाएगा। मतलब कई बार मैंने तो आपको बताया भी ये धारा इंपॉर्टेंट है, ये धारा इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपने तो ये तो धारा बताई नहीं और आप इस धारा से प्रश्न दे रहे हो। अब क्योंकि परीक्षा में तो कुल तीस से बत्तीस प्रश्न आने हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ हमें देखो, यहाँ इसमें आप देखोगे तो बुक में साढ़े तीन सौ प्रश्न बुक में दे रखे हैं। उसके अलावा ये साढ़े तीन सौ प्रश्नों के अलावा आप मानकर चलिए कि लगभग लगभग यहाँ पर 20 और 40, 800 प्रश्न बी पार्ट में, प्लस उतने ही प्रश्न 700-800 प्रश्न फुल कोर्स में, इतने सारे प्रश्न अलग अलग बनाने पड़ते हैं। तो प्रश्नों की संख्या बचती नहीं, इसलिए हमने तो प्रश्नों में जितने बन सकते सारे बना दिए। तो सारे प्रश्नों में इतनी धारा देकर आप घबराए नहीं कि प्रश्न में तो ये धारा भी पूछ ली, ये धारा भी पूछ ली, ये धारा भी पूछ ली। वहां पर देखकर आपको धारा को देखकर घबराना नहीं है, ठीक है। यहाँ तो तीस बत्तीस प्रश्न ही पूछे जाएंगे अपने हमको, क्योंकि आठ सौ हजार प्रश्न पूछे जाने होते हैं, इसलिए फिर कोई धारा बचती ही नहीं है। तो आपको ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, धारा को देखकर डरने की जरूरत नहीं है, केवल जो इंपॉर्टेंट है अपने को उसको पढ़ना है। मिलान करने वाला पढ़ते हैं। देखो अब यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले धारा सत्तर। हम जो पढ़ रहे हैं अभी, जो ये धारा छिहत्तर एक तरह से पढ़ रही है, अध्याय चार से संबंधित ज़्यादा हमें मिलेगा। अध्याय चार, वैसे अध्याय सात भी इसमें शुरू हो जाएगा, पाँच भी इसमें आ जाएगा। तो अध्याय चार हमने पिछली बार शुरू कर दिया था, तो अध्याय चार से चल रहा है। अध्याय चार में हमें पता है कि हमने सड़सठ से लेकर पचहत्तर तक हमें यहाँ पर पढ़ना है। तो देखो यहाँ पर धारा सत्तर और अड़सठ, ये अध्याय चार से संबंधित। धारा सत्तर में हमें पता है भूमि का अनिवार्य अर्जन, नगर पालिका को भूमि को एक्वायर करना है, अर्जित करना हो, किसी की संपत्ति लेनी है तो पहले वो राज्य सरकार से रिक्वेस्ट करेगी, राज्य सरकार उस भूमि को भूमि अधिग्रहण अधिनियम के तहत उसको अधिग्रहण करती है, फिर वो राज्य सरकार को जो भी जो उनके फीस चार्जेस वगैरह वो लेने के बाद वो सौंप देती है नगर पालिका को। ये किसमें है लिखा हुआ? सत्तर में लिखा हुआ। अड़सठ में लिखा हुआ कि नगर पालिका की जो भी संपत्ति होगी वो नगर पालिका में निहित होगी, ये होगा। इसके अलावा धारा एक दो तो हमने बहुत शुरुआत में पढ़ी थी। धारा एक सबसे पहले शुरुआत होती है इस एक्ट का नाम क्या है, प्रसार कहाँ तक होगा और ये प्रारंभ कब होगा उसके बारे में। फिर धारा दो में परिभाषा, यानी कि ये उल्टा चल रहा है, चार तीन दो एक, चार तीन दो एक ऑप्शन बी, ये इसका राइट है। आपको इनको कैसे करना है, जैसा हमेशा हम कर रहे हैं, मैं आपको यहाँ पर 25 प्रश्न करवाने वाला हूँ, आपको भी अपना कॉपी और पेन लेकर बैठना है और आपको यहाँ पर प्रैक्टिस भी करनी है, साथ में ही इसकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आप कितने प्रश्न सही कर पा रहे हैं। ठीक है, लास्ट में आप कमेंट में मुझे लिखना कि आपके 25 में से कितने प्रश्न सही हुए, 25 में से आप कितने अंक यहाँ पर लेकर आ पा रहे हैं, कितने प्रश्न सही कर पा रहे हैं। अगर आप 20 से ज्यादा प्रश्न सही कर लेते हैं तो मानकर चलिए कि आपकी तैयारी अच्छी है, आपको लगभग लगभग इसमें आप अच्छे नंबर ले आएंगे अगर आप 20 प्लस चल रहे हैं तो। ठीक है, तो सबका टारगेट होना चाहिए कि 20 प्लस नंबर आपके आए, आप मुझे कमेंट में लिखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। <clears throat> नगरपालिका अधिनियम 2009 में संपत्ति के अंतरण या नगरीय परियोजनाओं का क्रियान्वयन करते हैं तब भूखंडों का कितना प्रतिशत आर्थिक रूप से कमजोर और निम्न आयु वर्ग वाले व्यक्तियों को रियायतों दरों पर देगी? संशोधन 2011 के अनुसार, 2011 में एक संशोधन आया, उसके अनुसार ये बात जोड़ी गई धारा 73 में। किसमें जोड़ी गई? धारा 73 में। ठीक है, मैंने कहा धारा बहुत ज्यादा, ये धारा 73 बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, पर ये धारा 73 में बस बताने के लिए मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। यहाँ पर बता रहे हैं कि नगर पालिका जो भी संपत्ति का अंतरण करते हैं या फिर कोई भी नगरीय परियोजना का प्रोजेक्ट लेकर आ रही है, कैसे? जैसे मान लो नगर पालिका कोई संपत्ति वो किसी को बेच रही है या पट्टे पर दे रही है या फिर कोई भी उसका रेगुलेट उसको कर रही है या फिर कोई भी उसका प्रोजेक्ट डेवलप कर रही है, तो उसमें कम से कम कितनी भूखंडों पर रियायतों दरों पर देगी? तो इसका सही उत्तर है 20%। 20% उसे रिजर्व रखना पड़ेगा किसके लिए? जो भी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है, आर्थिक रूप से जो भी कमजोर वर्ग है, 20% को उनको रियायती दरों पर इनको देना पड़ेगा। 2011 में संशोधन करके ये पॉइंट भी इसमें ऐड कर दिया गया है, धारा 73 में ये लिखा हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, भूमि बेदखल का नोटिस जारी होने के बाद कितने दिनों के भीतर अपील की जा सकती है किसी विशेष कारण को छोड़कर? इसको हम ब्रैकेट में लिख सकते हैं, कोई विशेष कारण हो तो बढ़ाया जा सकता है, बाकी विशेष कारण को नहीं माने तो सामान्यतः कितने दिनों में अपील की जा सकती है भूमि बेदखल का नोटिस? देखो पहली बात, ये 73 ख में लिखा हुआ है, इसमें यहाँ पर है कि अगर किसी को भूमि से बेदखल करते हैं, उसमें रीजन भी लिखा हुआ है बेदखल क्यों किया जा सकता है। किसी ने भी अवैध तरीके से जमीन का कोई पट्टा प्राप्त कर लिया, अवैध तरीके से भूमि ली है, है ना, अवैध रूप से कोई पट्टा प्राप्त किया है जमीन का, कोई भूमि ले ली है, पता चलता है कि इसने गलत तरीके से, फर्जी तरीके से इसने लिया है, तो उसको भूमि से बेदखल कर दिया जाएगा। लेकिन ये तो नगर पालिका ऐसा कर सकती है, लेकिन उस व्यक्ति को लगता है कि नहीं मुझे गलत तरीके से हटाया जा सकता, तो उसके पास भी अपील करने का अधिकार है। कहां पर करेगा अपील? राज्य सरकार को अपील कर सकता है, उसके अधिकारी को अपील कर सकता है, जो भी राज्य सरकार द्वारा प्राधिकृत अधिकारी है तो उसको अपील कर सकता है। तो नोटिस जारी होने के बाद कितने दिनों के भीतर अपील कर सकता है? तो इसका सही आंसर है कि वो 15 दिन के, कोई विशेष कारण हो तो उसे 15 दिन से अधिक भी टाइम दिया जा सकता है, लेकिन अगर उसे बेदखली होती है, उसको भूमि से हटा देते हैं, तो 15 दिन के अंदर अंदर उसे अपील करनी पड़ेगी। ये 73 ख में लिखा हुआ है। क्लियर?
<clears throat> नेक्स्ट अगला सवाल देखते हैं। नगरीय भूमि और संपत्ति जो भी है उसके जो अभिलेख यानी रिकॉर्ड्स है, उसका अभिलेख को संधारण कौन करता है, अभिलेख उसका अभिलेख रिकॉर्ड्स कौन रखता है और उसका संधारण उसको मेंटेन कौन करता है। ये बहुत सिंपल सा सवाल है ना। आप कहेंगे सर इतना सिंपल सवाल भी, वैसे जिसको नहीं आता उसको तो हो सकता है भी ये राज्य सरकार भी हो सकती है, पंचायत पंचायत और केंद्र तो होगा नहीं, राज्य सरकार भी हो सकता है, नगर पालिका भी हो सकती है। इसका सही आंसर नगरीय भूमि और संपत्ति उसका रिकॉर्ड कौन रखेगा, नगर पालिका ही रखेगा। ये एक बहुत आसान आंसर है, मतलब ये बहुत जो सबसे ईजी लेवल का प्रश्न है वो इस तरह का पूछा जा सकता है, ठीक है। <clears throat> पचहत्तर, धारा पचहत्तर, ये धारा पचहत्तर में आता है, धारा महत्वपूर्ण नहीं है, मैं फिर से कह रहा हूँ ये धारा इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। नगर पालिका संपत्ति अर्जित कर सकती है, ये जो पहली धारा है धारा सड़सठ उसमें है, उसमें लिखा हुआ है। फिर भी देखो मैं यहाँ पर धारा इसलिए रिपीट कर रहा हूँ कि महत्वपूर्ण नहीं है, इसका मतलब यह नहीं है, लेकिन अगर आप सुनते हैं, देखो आप यहाँ पर सुन रहे हैं, मैं जो लिख रहा हूँ उसको आप देख रहे हैं, तो कई बार हो सकता है मैं कह रहा हूँ कि महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन पेपर तो सेट मैं नहीं करूंगा, हो सकता है कि एग्जामिनर को ये इंपॉर्टेंट लग जाए। तो मेरा बताने का मकसद है कि हाँ, पढ़ते पढ़ते अगर आपको याद भी हो जाए, आप लिख भी रहे तो अच्छी बात है। इंपॉर्टेंट करके हम उसको छोड़ दें, ये ऐसा नहीं, अगर आपको याद कर सकते हैं तो उसको जरूर याद करना चाहिए। एक एक नंबर वहां से आपके बोनस मिलेंगे आपको। नगर पालिका संपत्ति अर्जित कर सकती है, पहली धारा इसमें लिखी है कि नगर पालिका अपने क्षेत्र, अपनी सीमा के भीतर या फिर अपनी सीमा के बाहर भी दान के द्वारा या फिर क्रय के द्वारा कोई भी जंगम या स्थावर संपत्ति को अर्जित कर सकती है, उसे धारण कर सकती है। इसका मतलब ए और बी दोनों है, वो दान के द्वारा भी अर्जित कर सकती है, कोई उसको दान दे दे, अपनी नगर पालिका सीमा के बाहर की भूमि को भी उसको दान कर दे तो वो नगर पालिका की हो जाएगी। वो खरीद कर भी ऐसा कर सकती है, कई बार नगर पालिका को अपने बाहर की भूमि की भी जरूरत पड़ सकती है तो उसको खरीद कर वो ऐसा कर सकती है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, नगर पालिका की वित्तीय स्थिति का पुनर्विलोकन कौन करता है, उसका रिव्यू कौन करता है, नगर पालिका की वित्तीय स्थिति कौन देखता है, ठीक है। राज्य सरकार, राज्य वित्त आयोग, अधिशासी अधिकारी यानी ईओ, या इनमें से कोई नहीं। क्या होगा, आना चाहिए ये सवाल। नगर पालिका की वित्तीय स्थिति, इसके पास कितना पैसा आएगा, कितना खर्च हो रहा है, आ रहा है, जा रहा है, बड़ा उसकी वित्तीय स्थिति अच्छी है या नहीं, या फिर इसको किस तरह से कर और उगाही कर सकता है, ये सारा, इस सब का पुनर्विलोकन करता है राज्य वित्त आयोग। इसी के लिए बनाया है ये राज्य वित्त आयोग। पंचायतों के लिए भी काम करता है, नगर पालिका के लिए भी काम करता है। दोनों की धाराएं अलग अलग हैं, है ना, धाराएं भी अलग अलग है संविधान में। आपको देखो पहले, सबसे पहले यहाँ पर ये धारा महत्वपूर्ण, इस धारा को याद कर लेना, धारा छिहत्तर महत्वपूर्ण है, याद कर लेना। इस पर मैं इंपॉर्टेंट लगा रहा हूं, इसको आप याद कर लेना। धारा छिहत्तर में राज्य वित्त आयोग का उल्लेख है। इसी राज्य वित्त आयोग का उल्लेख हमें भारतीय संविधान के अनुच्छेद में मिलता है। अनुच्छेद भी याद रख लेना, जरूरी नहीं है कि इसमें पूछे, लेकिन पॉलिटी में पूछा जा सकता है किस अनुच्छेद में राज्य वित्त आयोग का उल्लेख है। राज्य वित्त आयोग जो पंचायतों के लिए है वो दो सौ तैंतालीस ज में या फिर आई में उल्लेख है, लेकिन हम क्योंकि नगर पालिका की बात करें तो वाई में, आई और वाई याद रखना बहुत आसान है। दो सौ तैंतालीस तो है ही है, ये तो हम जानते हैं भाई, नगर पालिका पंचायत सारे आर्टिकल दो सौ तैंतालीस के अंदर है। अगर नगर पालिका याद रखना है तो वाई और पंचायत याद रखना है तो आई, तो इसमें वाई, और हिंदी में याद रखना है तो म, ठीक है। वैसे पेपर बाईलिंगुअल आता है, वाई से आप आसानी से याद रख सकते हैं।
तो राज्य वित्त आयोग, वित्त, राज्य वित्त आयोग का काम ही है कि ये वित्त स्थिति का समीक्षा करता है, पुनर्विलोकन करता है। और केंद्र और राज्य, केंद्र नहीं, राज्य के बीच में और नगर पालिका के बीच में जो भी पैसा आ रहा है राज्य के पास, कितना पैसा किस किस नगर पालिका को मिलेगा, है ना, ये सारा का सारा बंटवारा कौन करता है, इसकी समीक्षा, इसकी सिफारिश कौन करता है, राज्य वित्त आयोग ही करता है। अगला सवाल भी राज्य वित्त आयोग से जुड़ा हुआ है कि राज्य वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिश किसको सिफारिश करेगा। राज्य वित्त आयोग पहले समीक्षा करेगा कि किसको कितने पैसे की जरूरत है, ठीक है। यहाँ पर ये सारा जो है ना, अभी जो अध्याय है पांच शुरू हो गया हमारा, हमारा अध्याय पांच शुरू हो गया। अभी मैं सारे सारे चैप्टर भी आपको लिखा दूंगा। अध्याय पांच शुरू हो गया, नगर पालिका वित्त, क्या नाम है इसका, नगर पालिका वित्त और निधि, वित्त उसका फाइनेंस कहां से आएगा सारा पैसा, एवं निधि, निधि यानी फंड, पैसा कहां जमा होगा वो उसका फंड के, ये इस चैप्टर से जुड़ा हुआ है। इसका पहले ही धारा क्षेत्र जो है वो वित्त आयोग से जुड़ी हुई, इस इसी धारा की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो राज्य वित्त आयोग, स्टेट फाइनेंस कमीशन द्वारा की गई सिफारिश किसको सिफारिश करेगा, वो सिफारिश करेगा राज्य सरकार को। देखो, तथा उस पर की गई कार्रवाई किसके द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा, उसका स्पष्टीकारक ज्ञापन किसके समक्ष रखे जाते हैं। पहले मैं आपको थोड़ा समझा देता हूं क्या प्रोसेस होता है। राज्य वित्त आयोग का काम क्या है, ये समीक्षा करेगा कि किस नगर पालिका को कितना पैसा मिलना चाहिए, राज्य के पास कितना पैसा रहेगा, नगर पालिका के पास कितना पैसा जाएगा, कौन कौन सा पैसा नगर पालिका के पास जाएगा, किस किस नगर पालिका के पास कितना कितना पैसा। सारी नगर पालिका नगर निगम एक साइज के तो होते नहीं, कोई छोटा है कोई बड़ा है, तो किसको कितना पैसा देना चाहिए, कहां पर कितनी जनसंख्या, कहां पर कितनी रिक्वायरमेंट है, उस आधार पर। ओके, ये सिफारिश, ये अपनी रिपोर्ट तैयार करता है, रिपोर्ट राज्यपाल को सौंपता है, राज्यपाल को मतलब वो सरकार को सौंप रहा है। फिर ये सिफारिश करेगा भी इसको इतना पैसा, इसको इतना पैसा, इसको इतना पैसा। ये सिफारिश सलाहकारी है, बाध्यकारी नहीं होती है राज्य सरकार पर। पर सामान्यतः राज्य सरकार इनकी सिफारिश के आधार पर काम करती है, हालांकि वो बाध्यकारी नहीं है। सवाल पूछा जा सकता है जो राज्य वित्त आयोग की जो सलाह है, सिफारिश है, वो कैसी होती है, वो केवल सलाहकारी या परामर्शकारी प्रकृति की होती है या फिर बाध्यकारी होती है, है ना। तो इसका आंसर है कि वो सलाहकारी प्रवृत्ति की होती है, बाध्यकारी प्रवृत्ति की नहीं होती है। तो उसकी जो सिफारिश है उस पर राज्य सरकार ने क्या कार्रवाई की है, उसको सभी को वो कहां पर रखते हैं, किसके समक्ष रखेंगे, राज्यपाल के समक्ष नहीं, राज्यपाल के समक्ष तो पहले आ चुकी है, राज्यपाल ने सरकार को सौंपी है, अब ये रखा जाएगा राज्य विधानमंडल के पटल पर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, उच्च न्यायालय से कोई मतलब नहीं है इसका, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। कर, कर यानी कि टैक्स, अभी हम क्षेत्र की बात की, अब यहां पर धारा पथ कर, टोल टैक्स जिसको हम कह सकते हैं, है ना, पथ यानी रास्ता, टोल टैक्स जो लगता है सड़कों पर ऐसा, और जो भी फीस है, जुर्माना है, उसका समनुदेशन नगर पालिका को किया जाता है। किसके द्वारा किया जाएगा, पहली बात समनुदेशन का मतलब कि आप ये कर ले सकते हैं, ये टोल टैक्स ले सकते हैं, ये फीस ले सकते हैं, ये जुर्माना लग सकते हैं, ये कौन असाइन करेगा, इंग्लिश वर्ड है इसके लिए असाइन करना, ठीक है, ये कौन करेगा, राज्य सरकार करेगी। किसको करेगी, नगर पालिका को, ठीक है।
किस धारा में यह लिखा हुआ है? तो यह लिखा हुआ है धारा 77 में, आंसर होगा बी। धारा 77 में लिखा हुआ है कि जो राज्य सरकार है वो जो भी कर है, पथ कर है, फीस है, जुर्माना है, उसका असाइनमेंट करेगी, उसको सौंपेगी भी आप ये ये ले सकते हो। क्लियर। अब आगे देखते हैं नगर पालिका की प्राप्ति, यानी नगर पालिका के पास जितना भी पैसा आ रहा है और जितना भी पैसा खर्च कर रही है वे ये कहां पर रखे जाएंगे, ये इसका पूरी एक लेजर बनती है, उनकी सबकी अकाउंटिंग होती है। तो इसका सारा आंसर ये सभी में आएगा। क्यों? ये सारे एक ही अकाउंट में, मतलब ये सवाल कोई विशेष नहीं है। उसी यहाँ पर जो धारा में लिखा हुआ है लेखा शीर्ष, इंग्लिश ज्यादा अच्छा अकाउंट हेड कहते हैं इसको, अकाउंट हेड। तो सबका अकाउंट हेड बनता है। जैसे कैसे, जैसे सरकार के पास, नगर पालिका के पास पैसा है, ठीक है, वो पैसा कहाँ खर्च करेगी? नगरों की रोड बनाने में पैसा खर्च किया तो सड़क विकास एक अकाउंट हेड बन गया कि एक अकाउंट मतलब पैसा के लिए अकाउंट हेड का मतलब हिसाब लिख रहे हैं, हिसाब लिख रहे हैं, नगर पालिका के पास कितना पैसा है उसका हिसाब रखना पड़ेगा, खर्च कहां पर किया उसका हिसाब रखना पड़ेगा। तो बनाए गए कि भाई पैसा कहां पर खर्च हुआ, तो लेखा शीर्ष, शीर्ष का मतलब हेडिंग लगाएंगे कि सड़क विकास में इतना पैसा खर्च हुआ, गंदी बस्ती को सुधार के लिए ऐसा, रोशनी की व्यवस्था के लिए इतना पैसा, तो ये सारे अकाउंट हेड है, ठीक है। तो इसमें इतना पैसा, इसमें इतना पैसा, इतना है, तो ये इसमें जाएगा। इसके अलावा अन्य लेखा शीर्ष का मतलब ये जो सारा लिख दिया इसके अलावा भी कोई है तो उसमें चला जाएगा। और कोई ऐसा पैसा है, ऐसे बहुत सारे पैसे भी तो होंगे जिसमें ये तो एक पूरा सड़क में, क्योंकि हमें पता है बहुत ज्यादा पैसा खर्च, नगर पालिका के बहुत सारे छोटे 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 खर्च भी होते हैं, उसके लिए अलग से अकाउंट हेड बनाने की जरूरत नहीं है, उसको हम कह सकते हैं जनरल अकाउंट हेड। जनरल मतलब सामान्य जो छोटे मोटे खर्चे हैं वो इसमें रख सकते हैं। तो इन सभी में आ सकते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सभी में रखा जा सकता है। अब आ जाता है नगर पालिका अधिनियम 2009 के अध्याय 7। ये अध्याय 4 भी हमने पढ़ लिया था, अध्याय बीच में 5 भी आ गया। देखो यहाँ पर अध्याय जो 5 हमने पढ़े ये सारे 5 से संबंधित। अब हम सीधा अध्याय 7 में आ गए, छोटा सा चैप्टर था पांचवा, इसलिए वो भी खत्म हो गया। अगर हम अभी मैं बात एक बार वापस रिपीट करा देता हूँ, 1 2 3 4 5, इसमें कौन कौन सी धारा थी ये सारे चैप्टर में वापस करा देता हूँ। अध्याय 7 तक तो मैं करा ही देता हूँ, जैसे 7 के बाद तो 11 12 13 और 14 यही हमारे सिलेबस में, एक बार वापस देख लेंगे। नगर पालिका अधिनियम 2009 के अध्याय 7 में किसका प्रावधान है? नगर पालिका गठन का, नगर पालिका संपत्ति का, नगर पालिका राजस्व का, या इनमें से कोई नहीं। देखो ऐसा करते हैं, एक बार सारे चैप्टर वापस लिखते हैं। अध्याय 1, अध्याय 2, अध्याय 3, अध्याय 4, अध्याय 5 और अध्याय 7। चलो 11, 12, 13 और 14 इनको भी हम ध्यान में, ये हमारा चैप्टर जो है हमारे सिलेबस में, इसमें पहला चैप्टर भी सिलेबस में लिखा हुआ नहीं है, पर दो धाराएं हम याद रख सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले लिखा हुआ कि प्रारंभिक शुरुआत जो हो रही है उसके लिए आ गया प्रारंभिक, ठीक है, धारा भी लिख लेंगे। फिर यहाँ पर दूसरा, अब प्रारंभिक यानी इसका नाम, उसका सबसे पहले तो हमने पढ़ा अब इसका प्रसार कहाँ तक होगा, फिर इसकी परिभाषा आ गई। फिर इसमें आता है नगर पालिका का गठन। सबसे पहले क्या होगा, नगर पालिका का गठन होगा। तो नगर पालिका गठन एवं शासन।
नगर पालिका का गठन एवं शासन, ये है हमारा सेकंड चैप्टर। इसके बाद बताइए कौन सा है, नगर पालिका का गठन हो गया, उसके बाद क्या उसका कार्य संचालन कैसे होगा, तो कार्य संचालन एवं वार्ड समिति, आगे लिख लेना नगर पालिका का कार्य, नगर पालिका का कार्य संचालन एवं वार्ड समिति, ठीक है, कार्य संचालन भी हो गया। फिर उसके बाद आता है नगर पालिका की संपत्ति। अब कार्य संचालन कैसे होगा, वार्ड कमेटी के बारे में भी हमने बात की थी, सारी सारी भी वार्ड समिति बनेगी, अन्य समितियां भी यहाँ से बनेगी। इसके बाद आता है कि अब नगर पालिका जो बन गई उसकी नगर पालिका की संपत्तियां कौन कौन सी होगी। अब जितनी भी भूमि है जो किसी निजी संपत्ति नहीं है या फिर राज्य सरकार की नहीं है, वो सारी संपत्ति किसकी होती है। जैसे किसी नगर के एरिया में कोई भी तालाब बना हुआ है या फिर कोई भी जमीन पड़ी हुई है, है ना, वो सारी की सारी किसकी होती है, वो नगर पालिका की संपत्ति हो जाती है। तो नगर पालिका संपत्ति, नगर पालिका संपत्ति ये याद रख लेना, ये वैसे सिलेबस में लिखा हुआ है सारा, यहीं से एक प्रश्न बनने की संभावना है, धारा भी याद रखनी है हमें। फिर इसके बाद हमने पढ़ा था ये नगर पालिका वित्त, संपत्ति हो गई नगर पालिका की। अब नगर पालिका का वित्त के हम बात करें जो फाइनेंस है, फिर नगर पालिका को पैसा कहाँ से मिलेगा, कौन देगा, ये वित्त जो है वो पैसा आएगा कहाँ से और कहाँ पर जमा होगा, तो वित्त एवं निधि, उसके एक फंड होगा, उस निधि में जमा होगा, है ना। कि नगर पालिका के पास पैसा कहाँ से आएगा, वो टैक्स से उसके पास पैसा आएगा, वो फीस लगा सकता है, वो जुर्माना लगा सकता है, वो सारा इसमें लिखा हुआ है। प्लस राज्य सरकार उनको अनुदान देगी, है ना, इस तरह से ये सारा इसमें लिखा हुआ है। प्लस अब जो फीस, कर, जुर्माना, वो जो रेवेन्यू सोर्सेज क्या क्या होंगे, रेवेन्यू के बारे में, यानी नगर पालिका का राजस्व, ये लिखा हुआ है साथ में, ठीक है, ये नगर पालिका राजस्व हो गया। तो देखो वापस यहाँ से देखते हैं, सबसे पहले प्रारंभ हो रहा है, फिर नगर पालिका का गठन हुआ, फिर नगर पालिका का कार्य संचालन कैसा होगा, ये हो गया हमारा एक दो तीन, ये तीनों को साथ में याद रख सकते हैं। प्रारंभ, <clears throat> फिर नगर पालिका का गठन और शासन हुआ, फिर नगर पालिका कार्य संचालन कैसे होगा। फिर बात करा कि नगर पालिका की संपत्ति कौन कौन सी होगी, नगर पालिका के पास पैसे कहाँ कहाँ से आएंगे <clears throat> और उसका सोर्स क्या क्या होगा, नगर पालिका का रेवेन्यू का सोर्स, रेवेन्यू याद रखना, रेवेन्यू राजस्व यानी, यानी उसका रेवेन्यू कहाँ कहाँ से आएगा उसके बारे में ये। उसके बाद आठ नौ दस हमारे सिलेबस में नहीं है, हमारे सिलेबस में है ग्यारह बारह तेरह। <clears throat> अब देखो नगर पालिका के पास रेवेन्यू भी आ गया, पैसा आ गया, तो अब क्या करेंगे, अब ये करेंगे नगरीय विकास और नगरीय योजनाएं, नगरीय विकास व नगरीय योजनाएं, नगरीय योजना।
ठीक है। <clears throat> अब देखो नगरीय विकास किया, नगरीय योजना सारी तैयार कर ली। अब बहुत ज़रूरी है कि उस विकास, कोई अवैध विकास नहीं कर ले। अगर अवैध विकास करता है या जो विकास किया उसको नुकसान पहुंचाता है तो उसके लिए क्या दंड दिया जा सकता है। तो नगर पालिका के पास क्या शक्तियां हैं, तो नगर पालिका शक्तियां और अपराध, अगला चैप्टर है नगर पालिका शक्तियां व अपराध। अपराध का मतलब अगर कोई अपराध करता है तो उस पर क्या दंड दिया जा सकता है, उसके बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है। अगला चैप्टर क्या है, अपराध अगर किसी ने किया तो उसको दंड दिया जा सकता है, उस पर मुकदमा चलाया जा सकता है। तो अभियोजन एवं वाद, अभियोजन यानी मुकदमा और उस पर कोई वाद लाया जा सकता है, अभियोजन व वाद आदि, ये है। और लास्ट जो चौदह, इसके बाद वैसे पंद्रह सोलह सत्रह और है पर वो हमारे सिलेबस में नहीं है। चौदहवां चैप्टर में लिखा हुआ नियंत्रण, कंट्रोल। नियंत्रण का मतलब क्या है कि नगर पालिका पर, नगर पालिका को किस तरह से कोई नियंत्रण, जैसे इसमें डायरेक्टर के बारे में लिखा हुआ है, डेप्यूटी डायरेक्टर के बारे में, एडिशनल डायरेक्टर के बारे में, ये नगर पालिका को नियंत्रण में रखेंगे, उसका पर्यवेक्षण करेंगे, ये सारा लिखा हुआ है। तो मेरे ख्याल से ये अपने सिलेबस में लिखा हुआ, इनको अच्छे से याद रख लेना। यहीं से भी एक प्रश्न पूछा जा सकता है। धारा की बात करें तो धारा भी कहते हैं याद रखना आसान है, एक से लेकर दो तक हमने पढ़ी थी, फिर तीन से शुरू होगा, तीन से लेकर पचास तक चलता सीधा, बड़ा चैप्टर है। इसके बाद यहाँ से इक्यावन से लेकर छियासठ तक चलेगा, ये ये भी हमने पढ़ लिया था। फिर ये सड़सठ से शुरू होगा और ये पचहत्तर, यहाँ पर सड़सठ से शुरू हो रहा है और यहाँ पर चलेगा पचहत्तर तक। उसके बाद ये छिहत्तर से शुरू होता है और एट्टी नाइन ए तक चलेगा ये, ठीक है। और उसके बाद क्योंकि ये छठा चैप्टर बीच में है नहीं तो ये सौ तक था, तो यहाँ पर चलेगा एक सौ एक से लेकर एक सौ चालीस तक, ठीक है। उसके बाद ये चल जाएगा वन, उसके बाद आठ नौ दस है नहीं तो ये वन फिफ्टी नाइन से शुरू होता है और ये चलेगा वन नाइन्टी नाइन तक, एक सौ उनसाठ से एक सौ निन्यानवे, है ना। यहाँ पर हमें चालीस का गैप दिख रहा है, पर इकतालीस धारा हो जाएगी क्योंकि एक सौ उनसाठ का भी गिनेंगे। फिर यहाँ पर क्योंकि दो सौ से लेकर, ये बहुत बड़ा चैप्टर है, दो सौ से लेकर दो सौ संतानवे, संतानवे धाराएं हमने पढ़ी थी इसमें। <clears throat> अभियोजन व वाद आदि, ठीक है, ये दो सौ अंठानवे से शुरू होगा फिर और तीन सौ आठ तक चलेगा, दस धाराएं, वैसे तो ग्यारह धाराएं हैं देखो, पर हमें दस दिख रहे हैं, अंठानवे से तीन सौ आठ, ये इसको भी गिनेंगे तो ग्यारह हो जाएगा। फिर ये तीन सौ नौ से शुरू होता है और तीन सौ सत्ताईस तक चलता है। ये सारी की सारी धाराएं आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, उसको याद रख सकते हैं। वैसे तो जरूरत नहीं है स्क्रीनशॉट की क्योंकि आपके सामने सिलेबस पढ़ा ही होगा, तो उसी से सारे के सारे याद रखना, बस धाराएं भी आप साथ में याद कर सकते हैं। तो अब मुझे बताइए कि नगर पालिका जो राजस्व है वो किस में है, वो अध्याय सातवें में हमारा आंसर हो जाएगा सी। क्लियर हो गया। अब देखते हैं आगे वाला सवाल, क्वेश्चन नंबर छियासी। धारा 105 के अधीन नगर पालिका शुल्क ले सकती है। हम अब क्योंकि यही पढ़ रहे हैं है ना, रेवेन्यू सोर्सेज और इनके बारे में यहाँ पर।
अगर बात करें तो 101 से लेकर 140 यानी 105 जो धारा है रेवेन्यू के बारे में नगर पालिका राजस्व, तो वो शुल्क कहाँ कहाँ से ले सकती है नगर पालिका? सब भवन योजना मंजूरी का अगर कोई प्रमाण पत्र कर नहीं, यहाँ पर लिख देते हैं प्रमाण पत्र, उसका अगर प्रमाण पत्र जारी कर रही है, कोई भवन बना रहा है, कोई भी बिल्डिंग बना रहा है उसका, तो उसके लिए नगर पालिका से प्रमाण पत्र लेना पड़ेगा, लाइसेंस अनुज्ञप्ति यानी कि अनुमति लेनी पड़ेगी, उसके लिए फीस लगेगी, फीस शुल्क ले सकता है। नलकूप लगाने की अनुज्ञप्ति, कोई भी बोरिंग जो आप लगाते हैं, नलकूप लगाते हैं, ठीक है, ट्यूबवेल आप लगाते हैं, तो नगर पालिका से परमिशन लेनी पड़ेगी और उस पर फीस लगेगी, वो फीस लेना पड़ेगा। इसके अलावा नगर पालिका क्षेत्र में आप कोई भी गुड्स सामान बेच रहे हैं, कोई भी सर्विस बेच रहे हैं, उन सब पर नगर पालिका को पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र बना रहे हैं, कोई और भी सर्टिफिकेट बना रहे हैं तो उस पर पैसा लगेगा। वो ये सब मान लो कि कोई कानून बनाकर चेंज कर जाए ये फ्री रहेगा तो नहीं लगेगा, बाकी सारा पे जो नगर पालिका ने जहां पर भी नगर पालिका ने लगा रखा है उन सब पर ये शुल्क ले सकती है। इसका आंसर हो जाएगा उक्त सभी। आसान सा सवाल है। आगे है कि अधिशेष धन, अधिशेष धन है ना, इंग्लिश में इसको कह सकते हैं सरप्लस मनी। अधिशेष का मतलब आपने जितना भी पैसा लगाना था अलग अलग प्रोजेक्ट पे आपने पैसा लगा दिया, उसके बाद भी आपके पास पैसा बच रहा है, वो होता है अधिशेष, सरप्लस, एक्स्ट्रा पैसा, ये मान लीजिए। द्वारा धारा, अधिशेष धन द्वारा हटा दीजिए, अधिशेष धन धारा छियासी एक के अधीन अंतरित नहीं किया गया हो उसका विनिधान, विनिधान शब्द नया है तो इसको इंग्लिश में समझ में आ जाए आपको, <clears throat> इंग्लिश वर्ड है इन्वेस्टमेंट। आपके पास जो नगर पालिका के पास सारा पैसा जो ट्रांसफर नहीं किया गया, मतलब जहां पैसा लगाना था सब जगह लगा दिया, उसके बाद भी पैसा बच रहा है, तो उसका इन्वेस्टमेंट कहां पर किया जा सकता है, ये कह रहा है, ये छियासी एक में लिखा हुआ है। लोक प्रतिभूति में यानी पब्लिक सिक्योरिटी, सरकार जो पब्लिक सिक्योरिटी जारी करती है उसमें, कोई लघु बचत स्कीम में उसमें, या फिर अनुसूचित बैंकों में जमा करा सकते हैं उसमें इन्वेस्टमेंट करा सकते हैं, उसमें ब्याज मिलेगा, किस में करा सकते हैं, इसका भी आंसर होगा ये सभी में करा सकते हैं। आपको जहां था जितना पैसा लगाना था सब में लगा दिया, उसके बाद भी पैसा बच रहा है तो आप पब्लिक सिक्योरिटी खरीदने में, क्योंकि सब पे ब्याज मिलता है तो वहां पर जमा करा सकता है, ये लिखा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इस पर इंपॉर्टेंट लगा सकते हैं, इसमें हमें तीन चार चीजें यहाँ पर क्लियर होगी। बजट प्राकलन प्रत्येक वर्ष किस तारीख तक तैयार हो जाना चाहिए? बजट एस्टिमेट, बजट प्राकलन यानी एस्टिमेट, एस्टिमेट आप समझ गए होंगे भाई किस मद में कितना पैसा जाएगा उसका एक एस्टिमेट तैयार किया जाता है बजट से पहले, वो किस तारीख तक तैयार हो जाना चाहिए। देखो इसका सही आंसर मैं बता देता हूं, इसको याद रख लेना, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पंद्रह जनवरी तक नगर पालिका का जो बजट है वो पंद्रह जनवरी से पहले पहले तक, किस तारीख तक यानी किस तारीख से पहले पहले हो जाना चाहिए, पंद्रह तक, पंद्रह जनवरी को जरूरी नहीं, मैं पंद्रह जनवरी की बात नहीं कर रहा हूं, पंद्रह जनवरी तक यानी पंद्रह जनवरी से पहले पहले तैयार हो जाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यह है बजट एस्टिमेट, बजट प्राकलन तैयार, एस्टिमेट तैयार होना, अभी तो एस्टिमेट हुआ है, फिर इसको पेश किया जाएगा।
बजट प्राकलन तैयार कौन करता है? मुख्य नगरपालिका अधिकारी, मुख्य नगरपालिका अधिकारी के द्वारा यह तैयार किया जाएगा। क्लियर है? ये एस्टिमेट तैयारी करेगा इसकी। फिर ये नगर पालिका के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। प्रस्तुत करने की तारीख क्या है? वो है 31 जनवरी। ये प्रस्तुत करने की तारीख, प्रस्तुत करना या पेश करना 31 जनवरी से पहले पहले हो जाना चाहिए। ये 31 जनवरी से पहले पहले ये तारीख कौन तय करेगा? ये तारीख तय करेगी कार्यपालक समिति, जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है, वे किस तारीख को प्रस्तुत करना वो तय करती है। अगला सवाल इस पर आने वाला भी है वैसे। तो 31 जनवरी को प्रस्तुत, 31 जनवरी से पहले पहले प्रस्तुत हो जाना चाहिए और 15 फरवरी से पहले पहले नगर पालिका उसको पारित कर दे, पारित हो जाना चाहिए 15 फरवरी से पहले पहले, ठीक है, पारित होना। ये तीनों डेट याद रख लेना। 15 जनवरी को बजट प्राकलन तैयार हो जाना चाहिए, 31 जनवरी को प्रस्तुत करना है और 15 फरवरी को पारित हो जाना चाहिए। अगर 15 फरवरी तक पारित नहीं करा पाती है नगर पालिका तो, तो फिर मुख्य नगर पालिका अधिकारी का कर्तव्य होता है कि वो 28 फरवरी से पहले पहले, 28 फरवरी से पहले पहले इस बजट को किसको भेजेगा? राज्य सरकार को भेजेगा और राज्य सरकार इसको अनुमोदित करेगी। जो भी चेंजेस राज्य सरकार को लगता है वो करके, और फिर मान लिया जाएगा कि ये नगर पालिका द्वारा पारित हो गया है। ये सारा का सारा प्रोसेस आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये 15 जनवरी से शुरू हो रहा बजट प्राकलन तैयार करना, मुख्य नगर पालिका अधिकारी तैयार करेगा। 31 जनवरी से पहले पहले प्रस्तुत हो जाना चाहिए, नगर पालिका में पेश हो जाना चाहिए और पेश होने के बाद उस पर चर्चा होगी, सब कुछ होगा। 15 फरवरी से पहले पहले ये पारित हो जाना चाहिए। अगर पारित नहीं करा पाती है तो मुख्य नगर पालिका अधिकारी का यह दायित्व बनता है कि 28 फरवरी से पहले पहले वो सारा कुछ तैयार करके राज्य सरकार को भेजे, राज्य सरकार फिर इसका अनुमोदन करेगी। ये सब कुछ आपको बजट से संबंधित पता होना चाहिए। आगे वही सवाल मैंने आपको बताया, बजट प्रस्तुत करने की तारीख किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? बजट प्रस्तुत करने की जो तारीख है वो किसके द्वारा निर्धारित की जाती है? तो ये एग्जीक्यूटिव कमेटी, कार्यपालक समिति द्वारा निर्धारित की जाती है कि बजट प्रस्तुत कब करना है। 31 जनवरी से पहले पहले करना है, लेकिन किस तारीख को करना है? 31 जनवरी को ही करना है। 30, अभी हमने पढ़ा था 31 जनवरी, तो ये 31 जनवरी को भी हो सकता है, 30 को भी हो सकता है, 27 28 को भी हो सकता है। ये तय करेगी कार्यपालक समिति। अच्छा, अगला सवाल पे देखते हैं, कितनी ऊंचाई से अधिक के आवासीय भवन पर विकास प्रभार, है ना, डेवलपमेंट सरचार्ज जिसको कह सकते हैं इंग्लिश में। भाई आप अपना डेवलपमेंट कुछ करा रहे हैं, बिल्डिंग बना रहे हैं, या आवासीय कमर्शियल आवासीय बिल्डिंग बना रहे हैं या गैर आवासीय भी बना रहे हैं, आवासीय गैर आवासीय दोनों हो सकती है, तो उस पर आपको विकास प्रभार देना पड़ेगा। <clears throat> नगर पालिका के विकास के लिए कुछ आपको देना पड़ेगा। ये छोटी बिल्डिंग्स पर नहीं लगता, बड़ी बिल्डिंग होती है उस पर लगता है। तो इसकी साइज कितनी है, तो धारा 106 में इस पर लिखा हुआ है कि 14 मीटर से ऊपर जितनी भी बनती है, है ना, इसको वैसे तो मीटर में ही पूछा जाएगा एग्जाम में, फिट में भी देख लेना, ये लगभग 45-46 के आसपास फिट रहेगा, है ना, क्योंकि ये तीन सवा तीन के आसपास हो जाता है फिट, इसे गुणा करने के लिए। 14 मीटर ही मीटर में ही आएगा। 14 मीटर से ऊंचे जो भी भवन बनते हैं उस पर आपको शुल्क एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए, करारोपण से छूट का प्रावधान किस धारा में किया गया है? करारोपण से छूट, अब क्योंकि नगर पालिका काम है सभी से टैक्स लेना, लेकिन किसको छूट का किसको छूट दी जा सकती है? एक तो देखो ये नगर पालिका की खुद की संपत्ति होगी तो उस पर तो कोई टैक्स लेगा नहीं वो, तो नगर पालिका की स्वयं की संपत्ति है तो उस पर कोई टैक्स नहीं। अगर इसी तरह से राज्य सरकार की कोई संपत्ति है, केंद्र सरकार की कोई संपत्ति है, उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगेगा। क्लियर है? इस तरह का राज्य सरकार का कोई बिजनेस है, केंद्र सरकार का कोई बिजनेस है, उस पर भी टैक्स नहीं लगेगा अगर अगर वो जनता के हित में है, अगर ये लाभ के लिए काम कर रहे हैं ये भी, तो इस पर टैक्स लगाया जा सकता है। लेकिन जनहित में कोई ऐसा कार्य कर रहे हैं तो उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, वहां पर छूट देनी पड़ेगी। ये किस धारा में लिखा हुआ है? ये हमने पिछला पढ़ा था 106 में लिखा और इसके बाद ये 107 की धारा में ये लिखा हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य धारा 108 के अधीन नहीं है? देखो अगर आप याद करना चाहें तो ये 106 हो गया, इसके बाद ये 107 भी हमने यहाँ पर पढ़ लिया, करारोपण से ये 108 आ गई, किसमें अधीन नहीं है? कौन सा कार्य धारा 108 के अधीन नहीं है? ठीक है, तो धारा 108 में क्या है? कर अधिरोपण से पूर्व की प्रक्रिया, कर अधिरोपण से पूर्व की प्रक्रिया, कर लगाना है नगर पालिका को, उसके पहले क्या क्या प्रोसेस होगा उसके बारे में, से पूर्व की प्रक्रिया, इससे संबंधित है ये। ठीक है, तो इसमें लिखा हुआ भी किस तरह से किस किस पर कर लगाया जाएगा, क्या प्रोसेस रहेगा वो सारा। तो देखो पहले तो टैक्स की दर का निर्धारण करना पड़ेगा, भाई किस पे कितना दर लगाना पड़ेगा, या फिर इसके अलावा व्यक्तियों का वर्ग हो या एक संपत्ति का वर्ग हो, दोनों में से किसको दायी बनाना है उसका एक प्रस्ताव इसमें आ जाएगा। प्रारूप नियम को प्रथम अनुसूची में दिए गए प्रारूप में एक नोटिस के साथ प्रकाशित करना, यही प्रोसेस है कि सरकार अगर कोई नया टैक्स लगा रही है, कोई भी टैक्स इंपोज कर रही है नगरपालिका, तो पहले पहली अनुसूची, इसमें याद रख लेना, यहां से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है कि पहली अनुसूची, टोटल छह अनुसूचियां हमने पढ़ा था ना शुरुआत में, इसमें छह अनुसूचियां, छह अनुसूची में से जो पहली अनुसूची है वो किससे संबंधित है? धारा 108 से संबंधित है। धारा 108 में क्या लिखा हुआ है कि कर लगाने से पहले की प्रक्रिया क्या होगी? इसमें प्रक्रिया होगी कि पहली अनुसूची है, अनुसूची शेड्यूल बना हुआ है पीछे, उस पहली अनुसूची में क्या है, इसमें पहली अनुसूची में सिर्फ इतना लिखा हुआ है कि ये जो हमारी नगर पालिका है उसका नाम आएगा नगर पालिका, ये ये टैक्स आप पर अधिरोपित करती है, किसी भी व्यक्ति को कोई अगर आक्षेप है तो अपने आक्षेप लिखित में नगर पालिका को भेज सकता है। इस प्रकार की अधिसूचना वो इस अनुसूची इस फॉर्मेट में तैयार करती है, इस पहली अनुसूची में। ठीक है, ये तीनों है, कर का निर्धारण करना ये भी है और ये भी है, लेकिन कर का अधिरोपण करना 108 में नहीं है, ये धारा 109 में है। कर लगाना जो है ये तो कर लगाने के पूर्व की प्रक्रिया, कर लगाना है वो धारा 109 में है, इसलिए ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो देखो धारा 106, 107, 108 और 109 भी हमने यहाँ पर क्लियर कर ली। आगे देखते हैं, इसी 109 में ये लिखा हुआ है कि किस तारीख को कर लगाए, किस तारीख को पहली तारीख को यहाँ पर कर लगाए। निम्नलिखित में से किन तारीखों को कर प्रवृत्त हो सकता है? जुलाई के प्रथम दिन, अक्टूबर के प्रथम दिन और अप्रैल के द्वितीय दिन। और ऑप्शन डी में है ए और बी। देखो इसको सवाल ऐसा होना चाहिए, निम्नलिखित में से किन तारीखों को सामान्यतः कर प्रवृत्त हो सकता, सामान्यतः जनरल में। मैं यहाँ पर एक शब्द और जोड़ देता हूँ, सामान्यतः किस तारीख को प्रवृत्त हो सकता है। अगर सामान्यतः नहीं लिखेंगे फिर तो सारे ऑप्शन सही है, ए बी सी तीनों सही है।
इसी 109 में लिखा हुआ कि टैक्स किस दिन लगाए जाएंगे, तो ये जुलाई के, वैसे तो देखो यहाँ पर इसका आंसर होगा अप्रैल, अप्रैल क्योंकि फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है अप्रैल से होता है, तो अप्रैल की पहली तारीख, अप्रैल के प्रथम दिन, या तो अप्रैल के प्रथम दिन, फिर हर त्रैमासिक पर, फिर उसके तीन महीने बाद अप्रैल के बाद मई जून जुलाई, जुलाई के प्रथम दिन, उसके तीन महीने बाद अक्टूबर के प्रथम दिन, फिर उसके तीन महीने बाद जनवरी के प्रथम दिन, जनवरी के बाद वापस अगले साल की अप्रैल आ जाएगा, जनवरी के प्रथम दिन। सामान्यतः पहले दिन ही ये करना होगा, लेकिन ध्यान देना इसमें लिखा हुआ है कोई विशेष कारण नहीं हो तब तक पहले दिन ही लिया जाना चाहिए। बाकी अप्रैल के किसी, जैसे मान लो अप्रैल के पहले दिन नहीं कर पाए तो फिर अप्रैल के किसी और दिन भी किया जा सकता है, ऐसा नहीं कि नहीं किया जा सकता है। अप्रैल के पहले दिन नहीं कर सकते दूसरे तीसरे दिन भी कर सकते हैं, पर सामान्यतः ये पहले दिन ही होना चाहिए। तो इसका सही आंसर देखो यहाँ पर सामान्यतः में अगर हम लेते हैं तो फिर ये नहीं आएगा, फिर इसका आंसर हम क्या मानेंगे, इसका आंसर मानेंगे ए और बी। सामान्यतः शब्द अगर जोड़े तो बाकी तो दूसरे दिन भी इंपोज किया जा सकता है, लेकिन सामान्यतः प्रथम दिन में ही किया जाता है। अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौरानवे, किस परिस्थिति में राज्य सरकार नगर पालिका से कर संग्रहण रीति में विद्यमान त्रुटि को दूर करने की अपेक्षा करेगी? किस कंडीशन में, किस परिस्थिति में राज्य सरकार नगर पालिका से जो कर संग्रहण की रीति है उसमें जो त्रुटि है दूर करने की अपेक्षा करेगी? नगर पालिका द्वारा उद्ग्रहित कर पर भार अनुचित हो या कर का उद्ग्रहण जन साधारण के हित के प्रतिकूल। देखो ये तो सही है, जन साधारण के हित में नहीं है तो वो भी, इसको भी, इसको थोड़ा सा मैं इसमें वास्तव में ये लिखा हुआ है, या तो वैसे तो ये भी सही है पर थोड़ा सा लैंग्वेज में आगे पीछे हो रहा है, उद्ग्रहित कर पर भार अनुचित हो, दोनों सेम लग रहा है, इसको आप लिख दो तो आ, ये ऐसे तो इसका आंसर हो जाएगा बी, लेकिन अगर मैं इसको लिख देता हूँ भार अनुचित हो या फिर उसमें कोई त्रुटि हो, कोई गलत तरीके से लिया जा रहा है, है ना, इसको एक मैं एक शब्द और जोड़ रहा हूँ इसके साथ ही अनुचित को मैं यहाँ पर भी कह रहा हूँ, कोई त्रुटि हो जाए तो फिर इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। वैसे सामान्यतः इसका आंसर आप यही लिख सकते हैं कि कर का उद्ग्रहण जनसाधारण के हित के प्रतिकूल होता है, तो इस धारा में तो ये लिखा हुआ है, लेकिन साथ में इन दोनों को सेम ये एक ही बात का लिखा हुआ है, लेकिन एक बात और लिखी हुई है कि अगर दोनों इसमें कोई त्रुटि हो कर टैक्स लेने में भी, तो यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि ए और बी दोनों, ठीक है। अगर आपने आंसर किया, आपने बी किया है, इसको देखकर आपने बी किया तो भी ठीक है, लेकिन इसके साथ अगर ये, ये शब्द, क्योंकि धारा में ये शब्द लिखा हुआ है कि कर उद्ग्रहण में किसी प्रकार की त्रुटि हो, तो ये फिर क्या होगा, ये वापस त्रुटि को दूर करने की अपेक्षा कर सकती है। त्रुटि होगी तभी तो त्रुटि को दूर करने की अपेक्षा करेगी, या फिर जन साधारण के प्रतिकूल हो तो भी दोनों कंडीशन में कर सकती है। क्लियर। आगे देखते हैं, कतिपय जानकारियां देना और उन्हें देने में विफल रहने का परिणाम का परिधा प्रावधान किस धारा में? कतिपय जानकारी, कतिपय का मतलब डरना नहीं है, इसको इंग्लिश में लिखते हैं सर्टन, यानी कुछ विशेष जानकारियां जो जरूरत है, सर्टन कोई भी कुछ निश्चित जानकारियां देना और उन्हें देने में विफल रहने का परिणाम, ये धारा 114 में दिया हुआ है। इसमें क्या है, तो 48 से तो हमें कोई मतलब नहीं, 100 102 से हम आगे बढ़ चुके हैं, अब 114 आ रहा है।
किस प्रकार की जानकारी उसमें आपका, जैसे आप किसी भवन के भूमि के मालिक हैं तो आपका नाम पता देना पड़ेगा, आपके पास कौन सी भवन है, कौन सी भूमि है, उस पर कितना क्या टैक्स बना, टैक्स दिया नहीं दिया, इस तरह की जानकारियाँ तो उन्हें देना ये आपकी जिम्मेदारी, ये आपकी बाध्यता है। और नहीं देते हैं तो विफल रहते तो जुर्माना भी लगाया जा सकता है, उसके बारे में धारा 114 में लिखा हुआ है। धारा 119 के अधीन अंतरण की सूचना के अभाव में कर का संदाय का दायित्व किसका होगा? मूलतः दायी व्यक्ति का, रजिस्ट्रार का, प्रशासन का या वर्तमान अधिभोगी का? अपना आंसर लिख दीजिए फिर मैं बताता हूँ क्या कह रहा है। 119 में बात लिखी हुई है कि अंतरण की सूचना, अंतरण का मतलब कि आपकी कोई जमीन थी, ठीक है, आपकी कोई भूमि थी, आपने अंतरण कर दिया। अंतरण का मतलब इंग्लिश में कहेंगे ट्रांसफर कर दिया। आपने अपनी जमीन किसको और विक्रय कर दी, बेच दी, गिफ्ट कर दी, कुछ भी, आप अब आपका हक नहीं है उसमें, आपने ट्रांसफर कर दी, लेकिन उसकी सूचना आपने नगर पालिका को नहीं दी, तो भी कर का संदाय, टैक्स किस पे लगेगा? आपने दूसरे व्यक्ति को बेच दी जमीन, गिफ्ट कर दी, कुछ भी कर दी, लेकिन नगर पालिका तो टैक्स लेगी ना। नगर पालिका को आपने सूचना ही नहीं दी, आपने इसका अंतरण कर दिया, आपने अपने वारिस को दे दिया, किसी को भी दे दिया, है ना, गिफ्ट कर दिया दोस्त को, मित्र को, या फिर किसी को बेच भी दिया, लेकिन अगर उसकी सूचना नहीं दी तो भी टैक्स आपसे ही लिया जाएगा, क्योंकि आपने सूचना नहीं दी। यानी मूलतः दायी व्यक्ति कौन था उससे लिया जाएगा, न कि सामने वाले सूचना। हालांकि इस बात इसी धारा में यह भी लिखा हुआ है, लेकिन इससे जो अंतरिति, अंत, अंतरण यानी अंतरण करने वाला अंतरक और जिसके पास गया है वो अंतरिति, उसका दायित्व कम नहीं हो गया। हालांकि अंतरिति का दायित्व इससे कम नहीं हो जाता है, लेकिन फिर भी ये टैक्स किस पर बनता है, इस पर एक प्रकार के पेनल्टी के रूप में भी आपको ही पैसा देना पड़ेगा। धारा संतानवे, क्वेश्चन संतानवे, धारा 120, धारा 120 के अधीन कर जो है, टैक्स है, मूलतः किससे उद्गरणीय होगा? ये आपने ऑप्शन दे रखे हैं भाई, इन कंडीशन के आधार पर किससे टैक्स लिया जा सकता है। यदि कोई संपत्ति पट्टे पर दी गई हो तो पट्टाकर्ता से लिया जाएगा, बिल्कुल सही है। किसी संपत्ति को पट्टे पर दिए तो जिसके पास पट्टा है उससे यहाँ पर कर लिया जाएगा। यदि संपत्ति उप पट्टे पर, पट्टे से आगे और एक उप पट्टा दे दिया गया हो तो जो वरिष्ठ पट्टाकर्ता होगा उससे लिया जाएगा, ना कि उप पट्टाकर्ता से। यदि संपत्ति पट्टे पर नहीं दी गई हो तो उस व्यक्ति से जिसे उसमें पट्टे पर देने का अधिकार हो उस व्यक्ति से उद्गरणी होगा। यानी कि तीनों सही है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सारे के सारे सही है। आगे आया अंठानवे, असुमेलित विकल्प का चयन कीजिए, यानी ये चार धाराएं, चार के बारे में हमें पता होना चाहिए। 129 में लिखा हुआ बिल की अंतर्वस्तु क्या होगी। धारा 130 होना चाहिए वैसे यहाँ पर, यहाँ 130 नहीं होगा, यहाँ 130 होगा, क्योंकि यहाँ 31 लिखा हुआ तो असुमेलित यही हो जाता है। सही क्या है, धारा 30, 130, इसमें मांग का नोटिस यहाँ पर दिया जाता है। धारा 126 में है दायित्व प्रकट करने की बाध्यता, और धारा 133 है वारंट को निष्पादित करने की तरीका क्या होगा उस पर। देखो थोड़ा सा समझ लेते हैं। अब आपके पास कोई संपत्ति है, कुछ भी है, उस पर आपको टैक्स देना, कर आप पर बनता है, तो उसका नगर जो है नगर पालिका जो है उसका बिल बनाएगी, टैक्स का आपको जो जो टैक्स देना उसका बिल बनाएगी। तो बिल में क्या क्या लिखाएगा, कितने टाइम में आपको देना है, कितना देना है, ये सारा जो बिल की अंतर्वस्तु जो भी है वो इसमें यहाँ पर आ जाएगा, पेनल्टी क्या होगी ये सारा। तो बिल के अंतर्वस्तु एक सौ उनतीस में। फिर अगर आप वो टैक्स नहीं चुकाते हैं तो आपको एक नोटिस दिया जाएगा, मांग का नोटिस, वो धारा 130 में लिखा हुआ है। 126 इसके पहले की आ जाती है दायित्व प्रकट करने की बाध्यता। दायित्व का मतलब लाइबिलिटीज, आप पर कितना टैक्स बनता है, आपके पास कौन सी जमीन है, ये बताने की जिम्मेदारी भी किसकी है, ये आपकी बाध्यता है। धारा 126 में लिखा, आपको बताना पड़ेगा भी आपके पास ये ये चीजें हैं और उस पर टैक्स देना पड़ेगा। इसके अलावा फिर देखो हमने मांग का नोटिस दे दिया, वो पंद्रह दिन का वो भी रहता है। उसके बाद अगर आपने नोटिस की पूर्ति, आपने नोटिस की पालना नहीं करी, फिर क्या होगा, फिर नगर पालिका करेगी, फिर आपकी संपत्ति की नीलामी की जाएगी, कुर्की की जाएगी, पहले पहले कुर्की यानी जब्त कर ली जाएगी आपकी संपत्ति जो भी है, ठीक है। तो फिर आगे 132 में यहां पर आ जाता है कि बलपूर्वक प्रवेश कर सकता है किसी के भी घर में। और फिर 133 आता है कि जो वारंट जारी किया गया है कि इसकी कुर्की कर ली जाए, उसको निष्पादित करने की रीति क्या है, वो 133 में आता है। तो कौन सा असुमेलित है, वो है ये 130, ये 130 में आता है मांग का नोटिस। निन्यानवे देखते हैं, धारा 121 के अधीन अपील की जा सकती है कर निर्धारण के विरुद्ध, कर निर्धारण में परिवर्तन के विरुद्ध। तो 121 में क्या लिखा हुआ, जैसे आप पर जो टैक्स इंपोज किया जा रहा है, मान लो आप पर कोई टैक्स लगाया जाए, आपकी जमीन है, बिल्डिंग्स है, जो भी उस पर टैक्स लगाया जाता है, आपको लगता है भाई ये टैक्स ज़्यादा बन रहा है या फिर सही तरीके से नहीं लगाया, तो कर निर्धारण जो किया गया उसके विरुद्ध भी कर सकते हैं, और कर निर्धारण में कोई परिवर्तन किया तो उसके विरुद्ध, दोनों के बारे में लिखा हुआ इसी धारा में, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी, ए और बी दोनों। लास्ट प्रश्न हम आ रहे हैं, आज का प्रश्न लास्ट अंतिम प्रश्न, धारा 127। धारा 127 में लिखा हुआ किसे कर वसूलने का दायित्व दिया गया है। कर वसूलने का दायित्व किसके पास है, मुख्य नगरपालिका अधिकारी या प्राधिकृत अधिकारी या जिला कलेक्टर को या ए व बी दोनों को। अब क्योंकि हम धारा 127 की बात करें, नगरपालिका की बात करें, तो नगरपालिका का जो मुख्य अधिकारी है उसके पास कर वसूलने का अधिकार है, लेकिन उसमें यह भी लिखा हुआ है या तो मुख्य नगरपालिका अधिकारी या उसके द्वारा प्राधिकृत अधिकारी भी, सामान्यतः प्राधिकृत अधिकारी वही कर वसूल ले जाएगा, जो मुख्य नगरपालिका अधिकारी वो सामान्यतः नहीं जाता। तो ये दोनों ही सही है, इसका मतलब हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। क्लियर है। ये थे हमारे सारे के सारे 25 सवाल। आपके कितने सही हो रहे हैं 25 में से, आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं कि सर इतने सही हुए, इतने सही। अगर आपके 20 से ज़्यादा सही हो रहे हैं तो मानकर चलिए कि आपकी तैयारी अच्छी है, आप परीक्षा में जरूर बहुत अच्छा करके आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो मैं कोशिश करूंगा वापस थोड़ा सा जल्द आए और लगातार हम इसको लेकर आए। जल्द ही हम सारे के सारे 300 प्रश्नों को भी कंप्लीट करा लेंगे। और आपके कोई सवाल हो और भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में उसको लेने की कोशिश करेंगे। कई बार जैसे पिछले वीडियो में एक, एक क्वेश्चन नंबर 64 मुझे अभी याद आया है, क्वेश्चन नंबर 64 में ऐसा हुआ कि मैंने बताया सही था ऑप्शन, जैसे मेरे ख्याल से उसमें मैंने बी पर राइट लगा दिया था, लगाना था सी पर और लगा दिया था बी पर, है ना, वहाँ मिस्टेक हो गई। तो आपके कमेंट्स भी आए थे कि हाँ सर इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, तो वो थोड़ा सा आ, हाँ कई बार हो जाता है। जैसे यही चीज़ें जो मैं खुद बता रहा था उस वीडियो में कि कई बार हमारी ये गलती हो जाती है, पढ़ाते पढ़ाते वो गलती हो गई, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि आपको आता हुआ सवाल इस तरह से गलत हो जाता है, है ना। वो सवाल मैं बताया पूरा सही, लेकिन निशान लगा दिया किस पर, मैं मैं खुद उस अपने वापस वीडियो को देखा तो मुझे ध्यान में आ रहा कि मैं कैसे बता क्या रहा हूँ और निशान कहाँ पर लगा रहा हूँ। इसको ध्यान में रखना है, ऐसी गलती एग्जाम में नहीं करनी। ये टेस्ट प्रैक्टिस से पता चलती है, जब हम टेस्ट प्रैक्टिस ज़्यादा करते हैं, अब मेरी तो प्रैक्टिस में बहुत ज़्यादा है नहीं, ठीक है, मैं सवाल करता हूँ पढ़ाता हूँ, लेकिन कई बार जब इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं होती और बिना प्रैक्टिस के हम भी पढ़ाना आ जाते तो कई बार बी की जगह सी लग गया, कई बार ऐसा हो जाता है। बताया सही था लेकिन निशान गलत पर लग गया। ये आपको ध्यान रखता है कि ध्यान रखना है कि परीक्षा में आपको इस तरह की गलती नहीं करनी, उसमें थोड़ा सा आप सुधार कर लेना। बाकी मैं इसको कमेंट में वापस वैसे भी पिन कर दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं वापस नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.